हमारे दूरदर्शी प्रधानमंत्री माननीय श्री narendra modi हमेशा से ही शिक्षा क्षेत्र के विकास के लिए समर्पित रहे हैं। अनेक चुनौतियों का सामना करते हुए मुख्यमंत्री की भूमिका में उन्होंने गुजरात के शिक्षा विकास को मिशन मोड पे आगे ले जाने की ठान ली और शाला प्रवेशोत्सव, कन्या केलवणी महोत्सव और गुणोत्सव जैसी अनेक अभिनव योजनाएं अमल में लाएं एवं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की ओर बढ़ने के लिए शिक्षकों की पारदर्शक भर्ती और पर्याप्त बुनियादी सुविधाएं सुनिश्चित कराते हुए उन्होंने गुजरात को शिक्षा के क्षेत्र में अविरत प्रगति की नई दिशा दी। जिस समय ये सभी पहल शुरू की गई थी, उस समय गुजरात राज्य का नेट एनरोलमेंट रेट केवल पचहत्तर प्रतिशत था, जो आज लगभग सौ प्रतिशत तक पहुंच गया है और साल दो हज़ार एक दो में ड्रॉप आउट रेट सड़तीस दशमलव बाईस प्रतिशत था, जो घटकर साल दो हज़ार तेईस चौबीस में दो दशमलव अस्सी प्रतिशत हो गया है। उन्हीं के पद चिन्हों पर चलते हुए गुजरात सरकार ने छात्रों को श्रेष्ठतम शिक्षा उपलब्ध करवाने के लिए भगीरथ प्रयास किए और पिछले कुछ वर्षों में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए डेटा आधारित पहल की एक श्रृंखला शुरू की, जिसके तहत गुजरात में देश का सबसे पहला विद्या समीक्षा केंद्र स्थापित किया गया, जो आज पूरी दुनिया के लिए real time online data monitoring का एक मॉडल बन गया है। विद्या समीक्षा केंद्र के माध्यम से सौ प्रतिशत नामांकन, विद्यार्थियों की नियमित उपस्थिति और उनके ग्रेड अप्रोप्रिएट लर्निंग आउटकम्स सुनिश्चित करने की दिशा में असरकारक काम किया जा रहा है। और अब विद्या समीक्षा केंद्र टू पॉइंट ओ के लॉन्च के साथ गुजरात के हर जिले में डायट्स और तालुका के ब्लॉक रिसोर्स सेंटर में विद्या समीक्षा केंद्र स्थापित किए जाएंगे। ये केंद्र स्थानीय शिक्षक प्रशासकों को सशक्त बनाएंगे और उन्हें डेटा आधारित निर्णय लेने में मदद करेंगे।
शिक्षा के क्षेत्र में ये आधुनिक केंद्र पूरे देश में बड़े परिवर्तन ला सकता है। ये विद्या समीक्षा केंद्र पूरे देश को दिशा दिखाने वाला सेंटर बन गया है।
विद्या समीक्षा केंद्र मॉडल को अपने राज्यों में लागू करने की दिशा में कई राज्यों के शिक्षा मंत्री एवं उच्च अधिकारियों ने विद्या समीक्षा केंद्र का दौरा किया और उसे अपनाने की ओर कदम बढ़ाए हैं। साथ ही वर्ल्ड बैंक, यूनिसेफ तथा ओ ई सी डी जैसे वैश्विक संगठनों की टीमों ने गुजरात के विद्या समीक्षा केंद्र मॉडल को एक ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस के रूप में माना है। इन सभी पहलों की सफलता के आधार पर गुजरात सरकार स्कूली शिक्षा में बड़े पैमाने पर बदलाव की ओर बढ़ रही है, जिसके लिए बारह हजार करोड़ रुपए की लागत से देश का सबसे बड़ा स्कूली शिक्षा mission mission schools of excellence शुरू किया गया है, Mission schools of excellence के अंतर्गत Gujarat की सभी चालीस हजार सरकारी स्कूलों को नवीनतम सुविधाओं से सुसज्जित किया जा रहा है। इनमें से बीस हजार बड़े स्कूलों को स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस में परिवर्तित किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत पचास हजार नए क्लासरूम्स, डेढ़ लाख smart classrooms, बीस हजार computer labs, पांच हजार STEM labs, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए संसाधन कक्ष, खेल के उपकरण, हर कक्षा के लिए वर्गखंड और हर वर्गखंड के लिए शिक्षक की उपलब्धि सुनिश्चित कराई जा रही है। अधिक से अधिक छात्र स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस का लाभ उठा सके, इस हेतु से स्कूल ट्रांसपोर्टेशन सेल भी कार्यरत हैं। अब mission schools of excellence two point O के अंतर्गत सरकारी और ग्रांट इन एड के माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों को भी परिवर्तित किया जा रहा है। इन सभी पहल और प्रयास के परिणाम स्वरूप कक्षा आठ से नौ में ड्रॉप आउट दर दो हज़ार इक्कीस बाईस में तेईस दशमलव इकतीस प्रतिशत से घटकर दो हज़ार तेईस चौबीस में पाँच दशमलव चार प्रतिशत हो गया है। और शून्य ड्रॉप आउट दर सुनिश्चित करने के लिए Gujarat स्टेट ओपन स्कूल की शुरुआत की गई है, जिसके अंतर्गत कक्षा नौ से बारह तक के रजिस्टर्ड विद्यार्थियों को स्टडी सेंटर द्वारा पाठ्यपुस्तक और डिजिटल कंटेंट की सुविधा प्रदान की जाएगी। समाज की प्रगति के लिए सामाजिक भागीदारी बहुत जरूरी है, जिसे हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी ने पी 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 यानी परस्पर प्रयास के रूप में वर्णित किया है। और इसी सूत्र से प्रेरित होकर Gujarat सरकार ने भी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए सामाजिक भागीदारी का एक अभिनव मार्ग अपनाया है, जिसके अंतर्गत कक्षा छह से बारह तक पढ़ने वाले छात्रों के लिए महत्वाकांक्षी निवासी शाला शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया गया है, जहां सरकारी स्कूलों के एक लाख मेधावी छात्रों को Gyan Shakti residential schools of excellence में पढ़ने का अवसर मिलेगा और पचास हजार आदिवासी छात्रों को Gyan Shakti tribal residential schools of excellence में प्रवेश मिलेगा। इन सभी छात्रों का पूरा शैक्षणिक खर्च Gujarat सरकार द्वारा उठाया जाएगा। और इसके साथ ही Gujarat सरकार ने विशिष्ट मेरिट स्कॉलरशिप योजनाओं की घोषणा की है। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले प्रतिभाशाली छात्रों को अधिक विकल्प प्रदान करने के उद्देश्य से स्कॉलरशिप परीक्षा के जरिए कक्षा छह से बारह तक के कुल दो लाख छात्रों को मुख्यमंत्री ज्ञान सेतु मेरिट स्कॉलरशिप दी जाएगी। वहीं कक्षा नौ से बारह तक के एक लाख छात्रों को मुख्यमंत्री ज्ञान साधना मेरिट स्कॉलरशिप प्रदान की जाएगी, जिसमें प्रतिवर्ष अधिकतम पच्चीस हजार रुपए तक की स्कॉलरशिप दी जाएगी। इन सभी स्कॉलरशिप योजनाओं में पचास प्रतिशत स्कॉलरशिप कन्याओं को प्रदान की जाएगी।
सामाजिक भागीदारी के इन प्रयासों के फलस्वरूप सरकारी स्कूलों के पच्चीस लाख से अधिक मेधावी छात्रों को अमृत काल के प्रतिष्ठित पच्चीस वर्षों में अपने सामर्थ्य को संपूर्ण साक्षात्कार करने का अद्वितीय अवसर मिलेगा। हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के संकल्प और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मार्गदर्शन से Gujarat ने स्कूली शिक्षा में अद्वितीय परिवर्तन किए हैं। और गर्व की बात यह है कि Gujarat की यह शैक्षिक उपलब्धियां अब भारत के अन्य राज्यों को ही नहीं बल्कि विश्व के अन्य देशों को भी प्रेरित कर रही हैं।